So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो, अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ Scorpio राशि के लिए January Month 2024 का फर्स्ट मंथ कैसा रहने वाला है। So guys, also happy new year to everyone guys. Okay, first month की रीडिंग है। सो January Month की Scorpio मतलब VRISHAKH RASHI वालों के लिए। ओके, अगर आपके sun, moon, rising and north node में VRISHAKH RASHI आती है या फिर Scorpio साइन कह सकते हैं जिसको हम, है ना, सो वो आता है। तो गाइस देख लेते हैं आपके लिए कैसा रहेगा ये मंथ। एंड गाइस मैंने मेरा न्यू डेक आ चुका है, ठीक है, and I love that deck guys. मैं न्यू ईयर की रीडिंग में यूज़ करूँगी, ओके, उसको। Then after that तो हम डेली उसको यूज़ किया करेंगे। इसी तरह का डेक है but in a golden shade. Okay, so anyways, so मैं आपकी रीडिंग कर रही थी तो मैंने आपको बता दिया <laughs> ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं कैसा रहेगा आपका ये January Month 2024। Six of pentacles, okay okay guys, seven of wands, great, queen of pentacles, okay nice, and last one is, and guys मैं मंदिर गई थी, ठीक है, तो मुझे दिखा ये रोज़। एंड पहले मैंने सोचा कि नो, रोज़ इसको ऐसे तो तोड़ते नहीं है ना, बट यस मन में लालच आया कि नहीं मुझे ये चाहिए, है ना। सो मैंने गाइस तोड़ लिया इसको, तो मैं ले आई इसको अपने घर, ठीक है। सो स्कॉर्पियोस, यहाँ पे है टावर कार्ड एंड यहाँ पे bottom of the deck is two of cups की एनर्जीज है। मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे, टू ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहले तो आपके लिए 22 डेट इंपॉर्टेंट हो सकती है January Month की, आपका बर्थडे हो सकता है, कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट अनएक्सपेक्टेड काम उस दिन हो सकता है, ठीक है, या फिर 2 डेट या 22 डेट या फिर 4 डेट, ओके, या फिर थर्टीन डेट, ओके, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं इस मंथ की। ओके, I think मैंने फर्स्ट टाइम ही किसी राशि को बताया है ऐसे। आपके लिए ट्रिपल टू नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपको ये दिख भी रहा होगा बहुत टाइम से, triple two. So guys angel number triple two आपको ये शो करता है कि आपकी लाइफ में आने वाले टाइम में लव रिलेशनशिप में हार्मनी आते हुए दिख रही है, ठीक है। आप बहुत हार्मनी फील करने वाले हो, बहुत लव केयर फील करने वाले हो अपने पार्टनर की तरफ से, या आप उनको देने वाले हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपकी केयर करेंगे गाइज, वो बहुत रिस्पॉन्सिबल फील करवाएंगे आपको, यस के दैट आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनके ऊपर हैं एंड वो ऐसा फील करवाएंगे कि आपके साथ वो सभी से लड़ सकते हैं। अगर आप पार्टनरशिप रिलेशनशिप में हो और आपको कमिटमेंट चाहिए, मतलब इक्वल गिव एंड टेक चाहिए रिश्ते में, तो गाइज वो भी आपको मिलते हुए दिख रहा है। यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स शो कर रहा है कि आपकी लाइफ में इस मंथ में बहुत ज़्यादा फाइटिंग नेचर भी आपके पर्सन का दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे। एंड रिलेशनशिप में यहाँ पे आपके पार्टनर आपको मतलब लड़ते हुए दिखाएंगे कि यस आपके लिए वो आ, कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ मतलब सीन यहाँ पे क्रिएट होता हुआ दिख रहा है, ठीक है, जो आपके लिए एक तरह से सरप्राइज हो सकता है कि यस ये इतना फील करते हैं मेरे लिए। एंड यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स, सो ये शो करता है गाइस कि आप थोड़ा बिजी रहने वाले हो इस मंथ में। ऑल्सो जगलिंग थोड़ी सी चलती रहेगी कि यस अब मैं अब क्या करूं, अब क्या करूं, अब क्या करूं, तो बिजीनेस यहाँ पे दिख रही है। एंड ऑल्सो अच्छा है गाइस आप बिजी हो, बिजी रहना ही अच्छा होता है, ठीक है। अगर आप आपके पास काम नहीं होगा, आप बिजी नहीं होगे तो गाइस ऑफ कोर्स वो अच्छा मतलब आपका टाइम कैसे निकलेगा, है ना, लाइफ में कैसे आप इंजॉय कर पाओगे, जो भी आपके मटेरियल थिंग्स आपको चाहिए उसको कैसे इंजॉय कर पाओगे अगर आप कुछ करोगे ही नहीं, है ना। सो, यहाँ ये चीज़ आपको कहा जा रहा है कि yes and also equal give and take. अगर आपको डोनेशंस करना अच्छा लगता है या आपको लग रहा है कि यस आपको डोनेशंस करनी चाहिए, आपके मन में बहुत टाइम से आ रहा है, तो गाइज ये मंथ न्यू ईयर का फर्स्ट मंथ January 2024 Scorpios आपके लिए ये टाइम है कि थोड़ा डोनेट करो। एंड ऑल्सो जितना आप दोगे उसका दस गुना आपको वापस भी आएगा। आप क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जीज में आ जाओगे, ठीक है। लाइक होता है ना कि यस कि मैं ये काम कर रहा हूँ एंड लाइक कैसे बताऊँ मैं आपको कि यस कोई ना कोई आप किसी को दस रुपये दे रहे हो, आपको उसका दस गुना मिल रहा है, सौ रुपया वापस आ रहा है आपके पास, है ना, किसी ना किसी के थ्रू के कोई ना कोई आपने काम करवाया, किसी का किसी ना कुछ ना कुछ किया है, ठीक है आपने, मतलब भगवान होता है ना, karma is great, okay, karma कर्म जैसे करोगे वैसा ही आपको फल भी मिलेगा। अगर आप अच्छे कर्म करोगे तो ऑफकोर्स आपको अच्छे फल ही मिलेंगे, ओके। आप एक्सपेक्ट करो यस आपको अच्छे फल ही मिलेंगे, ओके। सो, यहाँ पे बहुत केयरिंग एनर्जीज भी दिख रही हैं, चाहे ये आपके पार्टनर की हैं चाहे आपकी हैं। आप बहुत ज़्यादा मदरली नेचर, आप या तो कोई वुमेन हो सकते हैं जो आपकी लाइफ में आपको ऐसा फील करवाए, या आप ही ऐसे बनते हुए दिख रहे हो, बहुत ज़्यादा caring loving mother type nature, ठीक है, आपका बनने वाला है। एंड आप बहुत स्टेबल बन सम, मतलब स्टेबल होने वाले हो अपनी लाइफ में। आपकी लाइफ में मनी अबंडेंस भी आ रही है, ठीक है। अगर आप कोई बिजनेस लेडी हो या बिजनेसमैन हो तो गाइस आपकी लाइफ में मनी आते हुए दिख रही है, क्लाइंट्स न्यू न्यू आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है।
टावर कार्ड थोड़े से आपको कहा जा रहा है अपना बेस स्ट्रॉन्ग करो, चाहे ये रिलेशनशिप में है चाहे ये मनी करियर में है, ठीक है। अपना बेस स्ट्रॉन्ग रखो सो that आपका बेस अगर कभी आप हिलो भी, कुछ आपके इशू आ जाए तो आपके रिलेशनशिप में कोई फिक ना पड़े, ठीक है। ना ही आप दोनों में कुछ एक्स्ट्रा सा मतलब होता है ना कि यस लड़ाई झगड़ा होने लगे, एकदम से ट्रस्ट खत्म हो गया, ट्रस्ट रखो, ठीक है, एक दूसरे पे। टावर कार्ड यही शो कर रहा है आपके लिए। सो यहाँ से आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं? ओके, सेवन ऑफ सेवन चक्रा है यहाँ पे गाइस, आर्केंजल यूरियल। सो ये मुझे शो कर रहे हैं कि आपकी इंट्यूशन बहुत हाई होते हुए दिख रही है इस मंथ में। ओके, आप इंट्यूटिवली फील करने वाले हो अपने लिए। गाइज ऑल्सो ये जनरल रीडिंग है, सो अगर आपको अपने लिए पर्सनल रीडिंग ईयरली बुक करवानी है तो अब आप करवा सकते हो, ठीक है। ऑल्सो uh, अगर आपको पर्सनल रीडिंग कोई भी आपके माइंड में क्वेश्चन है, चाहे जितने मर्जी है उसके अकॉर्डिंगली आपको पे करना पड़ेगा, I know, but yes आप उसके लिए रिगार्डिंग ले सकते हो रीडिंग अपने लिए। ओके, सो स्कॉर्पियोस यहाँ पे आपके लिए मेन एनर्जीज ही Scorpio की आ चुकी हैं, मेन कार्ड ही Scorpio का आ चुका है। सो, आपके इंट्यूशन इंक्रीज होते हुए दिख रही है, यूनिवर्स आपको खुद मैसेज देते हुए दिख रहे हैं। ओके, VRISHAKH RASHI सेवन चक्रा है यहाँ पे। ओके, आपका क्राउन चक्रा ओपन होता हुआ दिख रहा है, या फिर आप इस January Month में कुंडलिनी अवेकनिंग क्या होती है, कैसे होती है, ये सब चीज़ें लर्न करने वाले हो, या आप अगर अपने कुंडलिनी अवेकनिंग करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे होते हुए दिख रही है। वर्ड कार्ड है यहाँ पे, वर्ड शो करता है कि आपकी लाइफ में कि यस आप कहीं ना कहीं ट्रैवल करने वाले हो। आपके लाइफ में जो साइकिल्स चले आ रहे थे बहुत टाइम से, वो यहाँ पे थोड़े से थमते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। एंड 11 नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, 41 नंबर, 5 नंबर, 2 नंबर, ठीक है, 29 नंबर, ये नंबर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। ऑल्सो वर्ड कार्ड ये शो करता है कि आपका कहीं ना कहीं जाने का मन है, ट्रैवलिंग करने का मन है, या आप कहीं फॉरेन कंट्री जाना चाहते हो, किसी अलग कंट्री स्टेट में आप जाकर रहना चाहते हो, तो वो भी आपकी यहाँ पे अगर विश है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको आपके इंट्यूशन यहाँ पे आपको गाइड करेगी कि यस आपको ऐसे करना है, आगे ऐसे करना है। आप सिचुएशन चाहे जैसी भी है उससे लड़कर आप अपनी लाइफ में जो आपके ड्रीम्स हैं उनको फुलफिल करने के लिए आगे बढ़ रहे हो, चाहे बहुत बिजी इसलिए आप इस मंथ में हो, ठीक है। आर्केंजल माइकल भी है गाइस, सीधे फर्स्ट चक्रा एंड सेवन चक्रा दोनों ही चक्रास यहाँ पे हैं। ओके, फर्स्ट टू सेवन, बीच वाले छः पाँच चक्रा नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे, बट फर्स्ट टू सेवन्थ ये कुंडलिनी अवेकनिंग की ही एनर्जीज हैं। आर्केंजल माइकल ट्विन फ्लेम्स को भी शो करते हैं।
Twin flame soulmates 1111 number इनका ही माना जाता है, आपके लिए 35 नंबर भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। आर्केंजल माइकल से प्रे करो अगर आपको कुंडलिनी अवेकनिंग करनी है, ओके। ऑल्सो आर्केंजल यूरियल को। अ, बाकी गाइस किसी गुरु के थ्रू ही करना, ऐसे ही नहीं करनी, because वो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होती हैं चीज़ें, ओके। अ, अगर आप खुद करने लग जाओगे कुछ और गलत इफेक्ट हो गया आपके ऊपर, है ना। सो इसलिए किसी ना किसी गुरु में आपको यही एक तरह से अवेयर करना चाहती हूँ, कुंडलिनी अवेकनिंग ऐसे ही नहीं हो जाती है, ओके। कोई एक दो चक्र, मतलब अपने चक्रास को बैलेंस में रखो। यस, ये नॉर्मल आपको बताया जाता है, बट ये आपको अगर पता नहीं है कि यस इसके थ्रू आपको कोई नेगेटिव इफेक्ट भी हो सकते हैं। सो गाइस अगर कुंडलिनी अवेकनिंग होगी ना, आपको ब्रह्मांड की आवाज़ें सुनने लग जाएंगी, ओके। स्कॉर्पियोस, चाहे जो भी हो आप, जो भी सुन रहे हो आप इस रीडिंग को, आपके सन मून राइजिंग जो भी सुन रहे हो गाइस, जितनों का तक भी ये मैसेज जा पा रहा है गाइस, आप पहली बात तो मत ही करना, ठीक है। आपको आवाज़ें सुनने लग जाएंगी अलग-अलग तरह की, यस। और अगर आपके पास गुरु नहीं है ना तो आप उससे तंग हो जाओगे, ठीक है। आपको अपने आस, मतलब होता है ना आसमान की आवाज़ है, क्या हो रहा है ऊपर ब्रह्मांड में। मैंने सुना है जो लोग कर चुके हैं, बहुत कई लोग तो बहुत दुखी हो जाते हैं, वो फिर गुरु ढूंढते हैं कि हमें इसको रोकना है, तो वो गुरु जल्दी से मिल नहीं पाते हैं। बहुत ही ज़्यादा, अ, जो हमारे ऋषि हैं, ठीक है, संत हैं हमारे, जो पहाड़ों में हिमालयस में बैठे हुए, उनके पास जाना पड़ता है उनको फिर, ओके। सो यहाँ से है गाइज आपके लिए गाइडेंस। क्वान येन, कंपैशन शो करिए, रिलीज करो जजमेंट्स अगर आपने बना रखी हैं दूसरों के लिए या अपने लिए भी, एंड फोकस करो लव एंड लाइट के ऊपर जो कि हर किसी में होती हैं, ओके। एंड होम की एनर्जीज आई हैं, your household situation is improving either through move और healthy change in occupant. So आपको कहा जा रहा है आपकी जो हाउस होल्ड सिचुएशंस है वो इम्प्रूव हो रही हैं, ओके। एंड होंगी भी, चाहे कोई ना कोई आप हेल्थी मूव लो अपने लिए, अपने वेट लॉस जर्नी की तरफ चलो, खाना पीना अपना चेंज कर रहे हो आप, ठीक है, किचन में वो सब चीज़ें आ रही हैं आपके, सो वो यहाँ पे दिख रहा है, कोई ना कोई चेंज यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है, ओके। सो दया भावना रखो सभी के लिए, ओके। सो स्कॉर्पियोस, अगर आपको रीडिंग पसंद आई, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, सॉरी टाइम स्टैम्प बोल रही हूँ फिर से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ओके। सो अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे गाइस, बाय।